अगर आप सीख रहे हैं Power BI और सीखना चाहते हैं उसे हिंदी में, तो ये चैनल है आपके लिए। इस सीरीज़ के सारे वीडियो देखिए और सीखिए Power BI हिंदी में। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आपका स्वागत करता हूं Power BI हिंदी के एक और वीडियो में। और आज हम सीखेंगे Format फंक्शन। अब ये जो Format फंक्शन हम सीखने वाले हैं, ये Format फंक्शन क्या करता है, ये फॉर्मेटिंग करता है। ये नंबर की भी फॉर्मेटिंग कर सकता है, ये डेट की भी फॉर्मेटिंग कर सकता है। तो बड़ा इंटरेस्टिंग सा फंक्शन है। तो पहले चेक कर लेते हैं क्या सिंटेक्स है इसका। तो Format फंक्शन देंगे, उसमें एक वैल्यू देंगे। अब ये नंबर भी हो सकती है, ये डेट भी हो सकती है। फिर Format स्ट्रिंग कैसे Format करना है ये देंगे। और फिर लोकल नेम मीन्स जैसे कि ई एन यू एस चाहिए, ई एन यू के चाहिए, ये सब चीज़ें भी हम यहाँ दे सकते हैं। तो अब ये यहाँ पर इसका डिस्क्रिप्शन दिया है। अब थोड़े से इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्योंकि काफ़ी वास्ट फंक्शन है, बहुत सारी चीज़ें कर सकता है। जैसे सिंपल हमने Format में एक नंबर दिया और बोल दिया जनरल नंबर, तो जनरल नंबर Format कर देगा। करेंसी बोल दिया तो करेंसी में कर देगा। फिक्स्ड बोल दिया तो फिक्स्ड में कर देगा, ठीक है। So display least one digit from the less decimal separated, two digit right the decimal separated, दो डिजिट RIGHT के पे कर देगा और जो भी पॉसिबल है मिनिमम वो उधर LEFT साइड में कर देगा। स्टैंडर्ड करना है, परसेंटेज करना है और साइंटिफिक करना है, तो ये सारे Format जो है वो वो कर सकता है। फिर जैसे अगर डेट के साथ किया तो ये डेट देने का तरीका होता है, डी टी के डी टी लिख के अगर डबल कोट्स में दे देते हैं डेट तो डेट हो जाती है। अब देखो इसमें ब्लैंक लिख के ई एन यू एस दे दिया, ई एन यू के दे दिया, तो देखो ये इसने क्या किया, इसको ये तो यू एस का Format हो गया और ये दूसरा यू के Format हो गया। डेट पहले आ गई, यू के Format इंडिया Format में भी हम ऐसे ही करते हैं, यू के Format में भी ऐसे ही करते हैं। और अब ये तीसरा क्या हो गया, इसने यहाँ पर दे दिया M M D D Y Y. अब जब यहाँ पर M M D D Y Y दे दिया और यहाँ पर ई एन जी बी दे दिया, तो भी जो हमने ये Format दिया उसको इसने ले लिया। Locale is not applied when non local format is written. Okay, तो यहाँ पर जो है नहीं हुआ। अब इसके अलावा प्री डिफाइंड Format कौन से हैं, तो जनरल नंबर है, करेंसी है, फिक्स्ड है, स्टैंडर्ड है, परसेंटेज है, साइंटिफिक है, येस एंड नो है, ट्रू फॉल्स है, ऑन ऑफ है, ये सारे हैं। अब जब नंबर में आते हैं तो नंबर में क्या कर सकते हैं, जैसे सेमी कॉलन देके ना एक से ज़्यादा Format भी दे सकते हो। तो अगर वन सेक्शन है तो वो सारी वैल्यू पर अप्लाई करेगा, टू है तो पहला पॉजिटिव के लिए और जीरो के लिए होगा, दूसरा नेगेटिव के लिए। तीन सेक्शन है तो फर्स्ट सेक्शन पॉजिटिव के लिए, सेकंड सेक्शन नेगेटिव के लिए और थर्ड सेक्शन जीरो के लिए होता है कि भाई जीरो आया तो कौन सा Format अप्लाई करेंगे। तो इस तरीके से आप एक से ज़्यादा दे सकते हो सेमी कॉलन लगा के। अब किसी कंट्री में सेमी कॉलन चलता है सेपरेटर, तो वहाँ पर शायद कॉमा शिफ्ट हो जाएगा और ये सेमी कॉलन वहाँ पर सेपरेटर में आ जाएगा, ठीक है। उसके अलावा कस्टम फॉर्मेट्स में यहाँ पर आप जीरो यूज़ कर सकते हो, हैश यूज़ कर सकते हो, डॉट यूज़ कर सकते हो, परसेंटेज सिंबल यूज़ कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो। फिर ये प्री डिफाइंड Format है डेट के, general date, long date, medium date, Long date, medium date, short date, और इसके अलावा ये सब कॉलन वगैरह सब ये लगा के हम ये सब कर सकते हैं, ये सब दे सकते हैं। तो चलिए क्या करते हैं, Power BI पे चलते हैं और ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले हमने डेट टेबल बनाई थी बहुत बार, उसमें बहुत सारी चीज़ें बनाई भी थी, इफ अगर आपको याद हो तो। ये देखिए हमने सब यहाँ पर फॉर्मेटिंग करी हुई है पहले से डेट टेबल में, लेकिन अभी सीखना है दोबारा से तो एक बार कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले डेट को ही फॉर्मेट करते हैं, और इस बार डेट टेबल के बजाय सेल्स में जो डेट है उसके कुछ फॉर्मेट्स बना के देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक नया कॉलम बनाते हैं और उसको पहले फॉर्मेट करके देखते हैं, जैसे कुछ क्या क्या फॉर्मेटिंग हम उससे ले सकते हैं। तो यहाँ नया कॉलम बनाएंगे Format Date करके, और देखो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, सेल्स डेट है पहले से डेट Format में है, फाइन। तो चलिए उसको ट्राई करते हैं हम लोग कि Format सेल्स डेट, और उससे अब ये जो फंक्शन है ये टेक्स्ट रिटर्न करेगा, तो ये जो नया कॉलम बनेगा वो टेक्स्ट का कॉलम बनेगा, ठीक है। तो हम इसमें क्या बोल सकते हैं अभी, हमें वाई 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 दे दो, मतलब ईयर दे दो इसमें से, ठीक है। तो ईयर आ गया, सिर्फ एम एम कर देते हैं तो मंथ आ गया, जीरो के साथ आया। देखो सिर्फ एक एम कर देता हूँ तो जहां पर डबल डिजिट है वहां पर डबल डिजिट आएगा, वरना सिंगल डिजिट आएगा। ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू करके वीक कर देते हैं, सेम वीक आ गया हमारे पास, वीक का नंबर आ गया। अब वीक में यहाँ पर ये जो है वो देख लीजिएगा, डबल डबल डब्ल्यू पे भी जीरो नहीं आता है, तो वो थोड़ा सा हैंडलिंग करना पड़ेगा, ठीक है। क्वार्टर के लिए सिर्फ क्यू की जरूरत है। अच्छा, कभी कभी आप एस्केप कैरेक्टर भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे अब ये क्वार्टर है, मेरे को उसके पहले क्यू लिखना है, क्यू, तो मैं क्या करूँगा, slash Q, back slash Q, तो ये एस्केप कैरेक्टर हो गया, तो वो पहले वाले को अब मेरे को फॉर्मेट नहीं करके देगा। तो ऐसे मैंने जो अपना लगा लिया इसके अंदर, ठीक है। तो अब इससे क्या हो गया, मेरा क्यू फोर लिखा गया, तो मैंने वहाँ पर लगा दिया। और क्या कर सकते हैं, अब जैसे आवर मिनट सेकंड से अगर टाइम है तो वो भी लगा सकते हैं। अब इसमें उसमें उसने क्या बोला भाई, जनरल डेट लिख दो, देखते हैं जनरल डेट लिखने से क्या होता है। ओके, हम गलत दे रहे हैं Format, यहाँ से लिख कॉपी कर लेते हैं, स्पेलिंग गलत है कुछ तो गलत है। अब देखते हैं क्या होता है। तो ये इसका जनरल डेट Format है ये वाला, ठीक है। दूसरा लगा लेते हैं, लॉन्ग डेट कौन सी होती है, एग्जैक्टली सेम होना चाहिए, ठीक है, मैच करना चाहिए, नहीं तो गड़बड़ हो सकती है। तो ये हमारा लॉन्ग डेट Format आ गया, ठीक है भाई, ये तो सही है। अब एक काम करते हैं कि लॉन्ग डेट Format और यहाँ पर लोकेल लगा लेते हैं, ये वाली, कोई फ़र्क नहीं आ रहा है। अब इसको हटा देते हैं, लॉन्ग डेट तो में तो क्या फ़र्क आएगा, वो तो वैसे भी इसी तरीके से होनी है। तो ई एन यू एस लगाया हमने, अब यहाँ कुछ गड़बड़ कर दी हमने, बीच में ब्लैंक देना पड़ेगा, तो ये होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब यूके दे के देखते हैं, तो अभी पहला मंथ आ रहा है, ये याद रखा। अब इसमें हमें समझना पड़ेगा डेट पहले आई कि नहीं आई, डेट पहले लग तो नहीं रही, कुछ गड़बड़ कर दिया। जी बी ले रहा है, यूके नहीं होता, जी बी ग्रेट ब्रिटेन। तो ये आ गया जीबी Format में, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन Format में। तो ये तो सब हो गया हमारे किसके साथ, डेट के साथ। अब इसके अलावा आपके पास डी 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 से डेट आ जाती है, तो डी डी करेंगे तो आपके पास डे आ जाएगा। फिर ट्रिपल फिर ट्रिपल डी कर देंगे तो वीक डे नेम आ जाएगा तीन डिजिट का। फिर चार कर देंगे तो पूरा वीक डे नेम आ जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, अब ये तो कर लिया है फॉर्मेटिंग, अब एक नया कॉलम करते हैं, जरा नंबर को Format करके देख लेते हैं। तो अभी नंबर में यहाँ तो हमारे पास जो है सारे जो है ग्रॉस अमाउंट है उसको करके देखते हैं। चलो ग्रॉस अमाउंट को करते हैं। तो ग्रॉस अमाउंट में हम दे देते हैं भाई Format Number, तो Format, अब gross amount, gross sales amount को कर लेते हैं। और चलो यहाँ से Format ले लेते हैं, पहले पहले तो Format ही ट्राई कर लेते हैं। जनरल नंबर और करेंसी दो ट्राई करके देखते हैं, ठीक है। जनरल नंबर ले लिया, तो ये ये Format है जनरल नंबर का, टेक्स्ट बन गया, इसलिए देखो या, याद रखना उधर टेक्स्ट टेक्स्ट बन जाता है जब भी ये करते हैं। तो अलाइनमेंट देख लो, ऊपर नहीं, ऊपर डेटा टाइप भी आ रहा है कॉलम में, देखो करेंसी हो गया। अब कुछ कस्टम Format दे के देख लेते हैं, तो चलो यहाँ पर लगा लेते हैं। अब यहाँ पर हमें थोड़ा बड़ा नंबर चाहिए एक्चुअली में, थोड़ा शॉर्ट डिसेंडिंग करके देखते हैं कोई बड़ा नंबर है क्या। हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा नंबर से देखो, यहाँ पर अब ये कॉमा दिख रहा है, तो हम ये कर देते हैं hash comma hash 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 dot hash hash, खुद ही कोई Format लिख देते हैं हम, ठीक है। तो अब ये डॉट हैश हैश लिखा तो कुछ है नहीं, तो आया नहीं। अब ज़ीरो ज़ीरो लिखते हैं तो अब नहीं है तो भी आएगा, तो वो हैश हैश, इसीलिए डेसिमल के बाद आपने देखा होगा एक बार जीरो लिख देते हैं। अब पॉजिटिव नेगेटिव नंबर होना चाहिए हमारे पास, तो एक बना लेते हैं पहले एक, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव नंबर चेक करने के लिए। तो एंटर डेटा करते हैं और अब ये नंबर टेस्ट करेंगे, पॉजिटिव नेगेटिव अलग अलग Format देंगे। तो यहाँ पर कर लेते हैं टेन थाउजेंड कर लेते हैं, थोड़ा बड़ा नंबर ना, माइनस टेन थाउजेंड, ऐसे दो नंबर ले लेते हैं, एक ज़ीरो भी ले लेते हैं, ठीक है। और इसको Format वन रख देते हैं, टेबल का नाम भी Format टेस्ट करेंगे हम इस नंबर टेबल पे। तो अब ये Format वन टेबल बन जाएगी। तो इस Format वन टेबल पे ज़रा तीन अलग अलग Format दे देते हैं, ठीक है। चलो Format वन पे गए, नया कॉलम बनाया, कैसे चाहिए हमें Format. अब Format में क्या चाहिए हमें, कॉलम वन चाहिए, किसका, इसी टेबल का चाहिए, कॉलम वन ले लिया। अब क्या Format करेंगे, पहले तो हम बोल देते हैं कि भैया hash this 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 semi colon bracket वाला हमें hash comma hash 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 ऐसा कर लेते हैं और इसको ऐसा कर देते हैं, पॉजिटिव अलग नेगेटिव अलग, ठीक है। अब तीसरा जीरो है, जीरो का जीरो वाले Format में क्या करते हैं, सेमी कोलन लगा के डॉलर डॉलर हैश कर देते हैं, ठीक है। तो देखो अभी अलग, इसलिए मैंने इसको किया था डॉलर हैश की कम से कम जो है वो कोई अलग डिफरेंस दिखाए कि हमें पता चले कि भाई यहाँ पर जो है कुछ आया है हमारे पास, डिफरेंट लाया है, ठीक है। तो ये इससे हमें तीनों जो है Format मिल गया। अब अलग अलग Format जीरो के लिए अलग लगा दिया, नेगेटिव के लिए अलग लगा दिया और पॉजिटिव के लिए अलग लगा दिया। अगर आपको चाहिए लोकेल लगा लो तो उसके हिसाब से फॉर्मेटिंग हो जाएगी। अगर किसी डिफरेंट कंट्री की करनी है Format तो वो सब चीज़ें भी आप ट्राई कर सकते हो। उसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी कंट्री के लिए कौन सा कोड है, जैसे कि E N hyphen U U S है, E N hyphen G B है। इस तरीके से आपको Format देखने पड़ेंगे और उस Format को देख के आप कर सकते हो। नाउ ये तो हमने किया यहाँ पर बेसिकली जब हमारा ये यहाँ पर Format है। अब ये ये यहाँ पर जो Format होता है ना, इसमें भी कई बार जाके हम ना लिख सकते हैं सीधा। तो यहाँ मैं गया और यहाँ मैंने अगर यहाँ पर लिख दिया hash comma hash hash hash, तो क्या होगा, अब वो तो नंबर ही है ना, देखो नंबर के साथ ही Format आ गया। अब क्या यहाँ पर सेमी कोलन लगा के लिख सकते हैं, ये और चेक कर लेते हैं, सेमी कोलन हैश। देखो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको Format फंक्शन यूज़ करके उसको टेक्स्ट कन्वर्ट करना है, इसका मतलब ये है कि आप जो है उसको यहाँ पर Format दे ही सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर Format दे दो तो वो भी काम हो जाएगा। ये एक एक जगह ये है और एक दूसरा यहाँ पर एक और जगह होती है जहाँ पर आप ये दे सकते हो। तो ये होती है यहाँ पर Format यहाँ पर आपको ये वाले कॉलम के लिए देखना पड़ेगा, ठीक है। कस्टम Format देखो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है ना, कस्टम Format हमने दिया है, तो ये यहाँ पर देखो आप किसी भी और दूसरी टेबल में भी जाके हम यहाँ पर जाएंगे, जैसे ब्रांड आईडी हमारा नंबर है तो यहाँ हम उसका Format दे सकते हैं, ठीक है। Format अभी होल नंबर है तो यहाँ पर जाके कस्टम Format करके कस्टम Format और फिर Format दे लिख के दे सकते हैं, ठीक है। तो हम कुछ भी Format यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप जाके ये दोनों जगह पर भी अपने Format लिख सकते हो, और यहाँ पर ही लिखना बेटर है अगर वो नंबर है तो, क्योंकि वो नंबर ही रहेगा, उसके बाद वो Format सिर्फ डिस्प्ले पे Format होगा। और डेट अगर पूरी डेट डिस्प्ले कर रहे हो, अब देखो जब ईयर बना रहे हो तो मीनिंग चेंज हो रहा है, देखो क्योंकि डेट में अगर आपने सिर्फ फॉर्मेटिंग किया है तो वो डेट ही रहेगी उसके बाद भी, तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा, डेट की फॉर्मेटिंग करने के बाद भी वो डेट रहेगी। तो इसलिए अलग से जब चाहिए क्वार्टर मंथ ईयर तो पहले अलग से कॉलम बना लो, लेकिन अगर आप फॉर्मेटिंग करना चाह रहे हो D D M M Y Y या कोई भी फॉर्मेटिंग, तो वो वहाँ पर लिख सकते हो, सिंपली जाके वहाँ पर लिख के चेक कर सकते हो। तो ट्राई करिएगा इसको और मुझे बताइएगा कि और क्या दिखाएं इस सीरीज़ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद, धन्यवाद।
Keep watching, keep asking questions in comment, subscribe to my channel and press the bell icon so that you can get notification for new videos. Thank you.